परिचय। बच्चों, आज हम त्रिविमीय ज्यामिति को जानेंगे। क्या तुम जानते हो कि त्रिविमीय ज्यामिति क्या होती है? सर, त्रिविमीय ज्यामिति में हम x, y तथा z अक्ष पर गणना करते हैं। बहुत अच्छा। और इन तीन अक्षों के बीच का कोण कितने डिग्री का होता है? सर, अक्षों के बीच का कोण 90 डिग्री का होता है। ठीक कहा। तो आओ इस पाठ में त्रिविमीय ज्यामितीय के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। इस पाठ में आप त्रिविमीय ज्यामिति को जानेंगे। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। एक रेखा का दिक कोज्या तथा दिक अनुपात ज्ञात करना। समष्टि में एक रेखा का समीकरण। दो रेखाओं का कोण ज्ञात करना। दो रेखाओं के बीच लघुत्तम दूरी ज्ञात करना। समतल का समीकरण ज्ञात करना। दो रेखाओं की समतलीयता ज्ञात करना। दो समतलों के बीच का कोण ज्ञात करना। एक समतल से एक बिंदु की दूरी ज्ञात करना। एक रेखा और एक बिंदु के बीच की दूरी ज्ञात करना। एक रेखा की दिक कोज्या और दिक अनुपात। यदि एक सरल रेखा x अक्ष, y अक्ष तथा z अक्ष से क्रमशः अल्फा, बीटा तथा गामा कोण बनाती हैं, तब cos alpha, cos beta, cos gamma सरल रेखा की दिक कोज्याएँ कहलाती हैं। दिक कोज्याओं को प्रायः एल एम एन के रूप में निरूपित किया जाता है। तीन संख्याएँ जो एक रेखा की दिक कोज्याओं के समानुपाती हैं, एक रेखा के लिए दिक अनुपात कहलाती हैं। यदि ए, बी तथा सी एक रेखा के दिक अनुपात हैं, तब ए बराबर लैम्डा एल, बी बराबर लैम्डा एम, सी बराबर लैम्डा एन।
एक रेखा की दिक्कोज्याओं के मध्य संबंध। यदि L, M, N एक रेखा की दिक्कोज्याएँ हों, तब L वर्ग जमा M वर्ग जमा N वर्ग बराबर होगा एक के। प्रमाण, माना कि O मूल बिंदु है तथा P एक बिंदु है जिसके निर्देशांक x, y, z इस तरह हैं कि OP की लंबाई r है। तब x बराबर LR, y बराबर MR, z बराबर NR। O तथा P के मध्य दूरी के सूत्र से दो बिंदुओं से गुजरने वाली दिक्कोज्याएँ। माना कि L M N रेखा P1 P2 की दिक्कोज्याएँ हैं एवं ये x, y तथा z अक्ष से क्रमशः अल्फ़ा, बीटा तथा गामा कोण बनाती हैं। दिक्कोज्याएँ निम्नानुसार दी गई हैं। L बराबर cos अल्फ़ा बराबर x दो घटा x एक बटा d। M बराबर cos बीटा बराबर y दो घटा y एक बटा d। N बराबर cos गामा बराबर z दो घटा z एक बटा d। D बराबर वर्गमूल x दो घटा x एक वर्ग जमा y दो घटा y एक वर्ग जमा z दो घटा z एक वर्ग। उदाहरण, दो बिंदुओं एक आठ घटा पाँच तथा घटा दो घटा नौ पाँच से गुजरने वाली रेखा की दिक् कोज्या ज्ञात कीजिए। हल, माना कि डी दो बिंदुओं के मध्य की दूरी है एवं इसका मान निम्न सूत्र द्वारा ज्ञात किया जा सकता है। D बराबर वर्गमूल x दो घटा x एक वर्ग जमा y दो घटा y एक वर्ग जमा z दो घटा z एक वर्ग। D बराबर वर्गमूल घटा दो घटा एक वर्ग जमा घटा नौ घटा आठ वर्ग जमा पाँच जमा पाँच वर्ग। D बराबर वर्गमूल तीन वर्ग जमा सत्रह वर्ग जमा दस वर्ग। D बराबर वर्गमूल नौ जमा दो आठ नौ जमा सौ।
D बराबर तीन सौ अट्ठानवे का वर्गमूल। डी बराबर उन्नीस दशमलव नौ चार। दिक् कोज्याओं को इस प्रकार दिया जाता है। L बराबर घटा तीन बटा उन्नीस दशमलव नौ चार। M बराबर घटा सत्रह बटा उन्नीस दशमलव नौ चार। एन बराबर दस बटा उन्नीस दशमलव नौ चार। समष्टि में रेखा का समीकरण। एक दिए गए सदिश v के समानांतर तथा एक दिए गए बिंदु से होकर गुजरने वाली रेखा का समीकरण। रेखा L पर बिंदु P शून्य चयन कीजिए तथा अशून्य सदिश v रेखा के समांतर है। रेखा L सदिश v के समांतर तथा P शून्य से गुजरने वाली अद्वितीय रेखा है। अब P रेखा L में है, यदि और केवल यदि सदिश P शून्य P सदिश V के समानांतर है। अतः सदिश P शून्य P बराबर सदिश OP घटा सदिश OP शून्य बराबर सदिश R घटा सदिश R शून्य। कुछ अदिश t के लिए यह स्थिति सदिश R घटा सदिश R शून्य बराबर t सदिश v के बराबर है। समीकरण। सदिश R घटा सदिश R शून्य बराबर t सदिश v रेखा L का सदिश समीकरण कहलाता है। रेखा का कार्तीय समीकरण। माना कि बिंदु P शून्य के निर्देशांक x एक, y एक, z एक हैं तथा रेखा के दिक् अनुपात ए बी सी हैं और बिंदु P के निर्देशांक x y z हैं। तब रेखा L के कार्तीय समीकरण हैं x घटा x एक बटा a बराबर y घटा y एक बटा b बराबर z घटा z एक बटा c। एवं यदि L M N रेखा L के दिक् कोज्या हैं, तब कार्तीय समीकरण को इस प्रकार लिखा जा सकता है। X घटा x एक बटा L बराबर y घटा y एक बटा m बराबर z घटा z एक बटा n।
दो बिंदुओं से होकर गुजरने वाली रेखा का समीकरण। माना कि सदिश रेखा L पर ए, बी तथा आर के क्रमशः ए, एक्स एक, वाई एक, जेड एक, बी, एक्स दो, वाई दो, जेड दो तथा पी, एक्स वाई जेड धनात्मक सदिश हैं। तब रेखा L का सदिश समीकरण है। सदिश आर बराबर सदिश ए जमा लैम्डा सदिश बी घटा सदिश ए। लैम्डा वास्तविक संख्या के अंतर्गत आता है। रेखा के कार्तीय समीकरण। रेखा L का कार्तीय समीकरण x घटा x एक बटे x दो घटा x एक बराबर y घटा y एक बटे y दो घटा y एक बराबर z घटा z एक बटे z दो घटा z एक। उदाहरण, सदिश तीन कैप आई जमा दो कैप जे घटा कैप के के समानांतर तथा एक दो तीन से होकर जाने वाली रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए। हल। दिया गया है सदिश v बराबर तीन कैप आई जमा दो कैप जे घटा कैप के आर शून्य बराबर एक दो तीन बराबर कैप आई जमा दो कैप जे जमा तीन कैप के। अतः रेखा का सदिश समीकरण आर बराबर कैप आई जमा दो कैप जे जमा तीन कैप के जमा टी तीन कैप आई जमा दो कैप जे घटा कैप के बराबर एक जमा तीन टी कैप आई जमा दो जमा दो टी कैप जे जमा तीन घटा टी कैप के। दो रेखाओं के बीच का कोण। माना कि L1 तथा L2 क्रमशः A1, B1, C1 तथा A2, B2, C2 दिक अनुपातों के साथ मूल बिंदु O से होकर गुजरने वाली रेखा है। माना कि P रेखा L1 पर कोई बिंदु है तथा Q रेखा L2 पर कोई बिंदु है। तब दो दिक रेखाएँ OP तथा OQ हैं।
माना कि थीटा OP तथा OQ के मध्य एक न्यून कोण है, तब कोण थीटा निम्नानुसार दिया जाता है। कॉस थीटा बराबर मापांक ए एक ए दो जमा बी एक बी दो जमा सी एक सी दो बटा वर्गमूल ए एक वर्ग जमा बी एक वर्ग जमा सी एक वर्ग गुणा वर्गमूल ए दो वर्ग जमा बी दो वर्ग जमा सी दो वर्ग। माना कि रेखा एल एक के लिए दिक् को ज्याएं एल एक एम एक एन एक तथा रेखा एल दो के लिए दिक् को ज्याएं एल दो एम दो एन दो हैं। तब कोण थीटा को निम्नानुसार दिया जाता है। कॉस थीटा बराबर मापांक एल एक एल दो जमा एम एक एम दो जमा एन एक एन दो। महत्वपूर्ण बिंदु। यदि रेखा लंबवत है, इसका तात्पर्य है कि यदि थीटा बराबर 90 डिग्री है, तब ए एक ए दो जमा बी एक बी दो जमा सी एक सी दो बराबर शून्य। यदि रेखा लंबवत है, इसका तात्पर्य है कि यदि थीटा बराबर शून्य डिग्री है, तब ए एक बटा ए दो बराबर बी एक बटा बी दो बराबर सी एक बटा सी दो। यदि दो रेखाओं को इस प्रकार दिया जाता है, सदिश आर बराबर सदिश ए एक जमा लैम्डा सदिश बी एक, सदिश आर बराबर सदिश ए दो जमा म्यू सदिश बी दो, तब कॉस थीटा बराबर मापांक सदिश बी एक गुणा सदिश बी दो बटा मापांक सदिश बी एक गुणा सदिश बी दो। कार्तीय रूप में दो रेखाओं के बीच का कोण थीटा निम्नानुसार दिया जाता है। कॉस थीटा बराबर मापांक ए एक ए दो जमा बी एक बी दो जमा सी एक सी दो बटा वर्गमूल ए एक वर्ग जमा बी एक वर्ग जमा सी एक वर्ग गुणा वर्गमूल ए दो वर्ग जमा बी दो वर्ग जमा सी दो वर्ग।
उदाहरण, रेखाओं के मध्य का कोण ज्ञात करें। सदिश r बराबर कैप आई जमा पाँच कैप जे घटा सात कैप के जमा लैम्डा दो कैप आई घटा तीन कैप जे जमा छह कैप के। सदिश r बराबर चार कैप आई घटा आठ कैप जे जमा दो कैप के जमा लैम्डा सात कैप आई जमा पाँच कैप जे जमा नौ कैप के। हल। दिया गया है सदिश r बराबर कैप आई जमा पाँच कैप जे घटा सात कैप के जमा लैम्डा। दो कैप आई घटा तीन कैप जे जमा छह कैप के। सदिश r बराबर चार कैप आई घटा आठ कैप जे जमा दो कैप के जमा लैम्डा सात कैप आई जमा पाँच कैप जे जमा नौ कैप के। दिए गए समीकरणों की तुलना निम्न समीकरणों से करने पर। सदिश r बराबर सदिश ए एक जमा लैम्डा सदिश बी एक। सदिश r बराबर सदिश ए दो जमा म्यू सदिश बी दो। यहाँ सदिश बी एक बराबर दो कैप आई घटा तीन कैप जे जमा छह कैप के। सदिश बी दो बराबर सात कैप आई जमा पाँच कैप जे जमा नौ कैप के। दो रेखाओं के मध्य कोण का मान निम्नानुसार दिया जाता है। कॉस थीटा बराबर मापांक सदिश बी एक गुणा सदिश बी दो बटा मापांक सदिश बी एक गुणा मापांक सदिश बी दो। कॉस थीटा बराबर दो कैप आई घटा तीन कैप जे जमा छह कैप के तथा सात कैप आई जमा पाँच कैप जे जमा नौ कैप के डॉट गुणन का मापांक भाग वर्गमूल चार जमा नौ जमा छत्तीस गुणा वर्गमूल उनचास जमा पच्चीस जमा इक्यासी। कॉस थीटा बराबर मापांक चौदह घटा पंद्रह जमा चौवन भाग सात गुणा बारह दशमलव चार चार बराबर मापांक तिरपन बटा सत्तासी दशमलव शून्य आठ। थीटा बराबर कॉस इनवर्स तिरपन बटा सत्तासी दशमलव शून्य आठ। थीटा बराबर बावन दशमलव पाँच एक डिग्री।
दो रेखाओं के बीच की लघुत्तम दूरी, दो तिर्यक रेखाओं के बीच की दूरी। यदि दो रेखाएँ L1 और L2 तिर्यक हैं, अर्थात वे न ही समानांतर हैं और न ही प्रतिच्छेदक हैं, तब दो तिर्यक रेखाओं के लंबवत एक अन्य रेखा L3 लघुत्तम दूरी की रेखा कहलाती है। यदि PQ रेखा L3 का रेखाखंड है, जो दो तिर्यक रेखाओं L1 और L2 से मिलती है, तब PQ को L1 तथा L2 के बीच की लघुत्तम दूरी कहा जाता है। यदि दो तिर्यक रेखाएँ निम्न हों, तब सदिश r बराबर सदिश A1 जमा लैम्डा सदिश B1 सदिश r बराबर सदिश A2 जमा म्यू सदिश B2 तब लघुत्तम दूरी d है। D बराबर मापांक डॉट गुणन सदिश A2 घटा सदिश A1 एवं मापांक क्रॉस गुणन सदिश B1 तथा सदिश B2 भाग मापांक क्रॉस गुणन सदिश B1 तथा सदिश B2 यदि दो रेखाओं के बीच की लघुत्तम दूरी शून्य है, इसका तात्पर्य यह है कि रेखाएँ प्रतिच्छेदक हैं या एक ही समतल में हैं। कार्तीय रूप में रेखाओं के बीच की लघुत्तम दूरी L1 x घटा x1 बटा a1 बराबर y घटा y1 बटा b1 बराबर z घटा z1 बटा c1 L2 x घटा x2 बटा a2 बराबर y घटा y2 बटा b2 बराबर z घटा z2 बटा c2 है। पंक्ति अनुसार सारणिक मापांक। प्रथम पंक्ति x2 घटा x1 y2 घटा y1 z2 घटा z1 द्वितीय पंक्ति a1 b1 c1 तृतीय पंक्ति a2 b2 c2 बटा वर्गमूल b1 c2 घटा b2 c1 वर्ग जमा c1 a2 घटा c2 a1 वर्ग जमा a1 b2 घटा a2 b1 वर्ग।
समांतर रेखाओं के बीच की दूरी। माना कि दो समांतर रेखाएँ L1 तथा L2 निम्नानुसार दी गई हैं। सदिश r बराबर सदिश A1 जमा लैम्डा सदिश b। सदिश r बराबर सदिश A2 जमा म्यू सदिश b। जहाँ S स्थिति सदिश A1 के साथ रेखा L1 पर कोई बिंदु है तथा T स्थिति सदिश A2 के साथ रेखा L2 पर कोई बिंदु है एवं सदिश P प्रत्येक रेखा की दिशा है। यदि TP दो रेखाओं के बीच की दूरी है, तब TP बराबर मापांक क्रॉस गुणन सदिश B एवं सदिश A2 और सदिश A1 के बीच का अंतर बटा मापांक सदिश P। उदाहरण, रेखाओं L1 तथा L2 के बीच की लघुत्तम दूरी ज्ञात कीजिए, जिसके सदिश का समीकरण निम्नलिखित है। सदिश r बराबर कैप आई जमा तीन कैप जे जमा पाँच कैप के जमा लैम्डा घटा कैप आई जमा दो कैप जे जमा तीन कैप के। सदिश r बराबर दो कैप आई घटा कैप जे जमा लैम्डा कैप आई जमा चार कैप जे जमा पाँच कैप के। हल। दिया गया है सदिश r बराबर कैप आई जमा तीन कैप जे जमा पाँच कैप के जमा लैम्डा घटा कैप आई जमा दो कैप जे जमा तीन कैप के। सदिश r बराबर दो कैप आई घटा कैप जे जमा लैम्डा कैप आई जमा चार कैप जे जमा पाँच कैप के। दिए गए समीकरण की तुलना निम्न समीकरण से करने पर। सदिश r बराबर सदिश ए एक जमा लैम्डा सदिश बी एक। सदिश r बराबर सदिश ए दो जमा म्यू सदिश बी दो। हम पाते हैं सदिश ए एक बराबर कैप आई जमा तीन कैप जे जमा पाँच कैप के सदिश बी एक बराबर घटा कैप आई जमा दो कैप जे जमा तीन कैप के सदिश ए दो बराबर दो कैप आई घटा कैप जे सदिश बी दो बराबर कैप आई जमा चार कैप जे जमा पाँच कैप के।
सदिश ए दो घटा सदिश एक बराबर कैप आई घटा चार कैप जे घटा पाँच कैप के। अब सदिश बी एक तथा सदिश बी दो क्रॉस गुणन है। घटा कैप आई जमा दो कैप जे जमा तीन कैप के क्रॉस कैप आई जमा चार कैप जे जमा पाँच कैप के बराबर सारणिक पंक्ति अनुसार। प्रथम पंक्ति cap I cap J cap K, द्वितीय पंक्ति घटा एक, दो, तीन, तृतीय पंक्ति एक, चार, पाँच बराबर घटा दो कैप आई जमा आठ कैप जे घटा छह कैप के। सदिश बी एक तथा सदिश बी दो के क्रॉस गुणन का मापांक बराबर चार जमा चौसठ जमा छत्तीस का वर्गमूल बराबर एक सौ चार का वर्गमूल। इस प्रकार रेखाओं के बीच की लघुत्तम दूरी को निम्न प्रकार से दिया जाता है। बराबर मापांक घटा दो घटा बत्तीस जमा तीस बटा एक सौ चार का वर्गमूल बराबर चार बटा वर्गमूल एक सौ चार। समतल। एक समतल की इस तरह की सतह होती है कि इस पर किन्हीं दो बिंदुओं ए बी के लिए पूरा रेखाखंड ए बी पर स्थित होता है, अर्थात रेखाखंड ए बी के प्रत्येक बिंदु सतह पर स्थित हैं। अभिलंब रूप से समतल का समीकरण। एक समतल पर विचार कीजिए जिसकी मूल बिंदु से लंबवत दूरी d है। D शून्य के बराबर नहीं है। यदि सदिश ON मूल बिंदु से समतल पर अभिलंब है तथा कैप n सदिश ON के साथ मात्रक अभिलंब सदिश है तथा माना कि सदिश r समतल पर बिंदु P का स्थिति सदिश है, तब समतल का समीकरण मात्रक सदिश n के साथ सदिश r बराबर d। कार्तीय रूप में समतल का समीकरण। माना कि सदिश r बराबर x कैप आई जमा y cap j z cap k है। Lx जमा my जमा nz बराबर d, जहां L M N cap N की दिक् कोज्याएं हैं।
एक दिए गए बिंदु से होकर गुजरने वाले तथा एक दिए गए सदिश के लंबवत समतल का समीकरण। माना कि सदिश ए मूल बिंदु O के सापेक्ष समतल पर एक दिए गए बिंदु A का स्थिति सदिश है, तथा माना कि सदिश R समतल पर किसी बिंदु R का स्थिति सदिश है। यदि सदिश n समतल का सदिश अभिलंब है, तब सदिश n समतल की प्रत्येक रेखाओं के लिए लंबवत होगा। इसलिए सदिश n सदिश AR के लंबवत है। अतः समतल का समीकरण सदिश AR और n का डॉट गुणन बराबर शून्य अथवा डॉट गुणन सदिश r घटा सदिश a और सदिश n बराबर शून्य। कार्तीय रूप में समतल का समीकरण है, माना कि सदिश r बराबर x कैप आई जमा y कैप j जमा z कैप k, सदिश a बराबर x एक कैप आई जमा y एक कैप j जमा z एक कैप k, सदिश n बराबर a कैप आई जमा b कैप j जमा c कैप k। तब डॉट गुणन सदिश r घटा सदिश a और सदिश n बराबर शून्य होता है। A गुणा x घटा x एक जमा b गुणा y घटा y एक जमा c गुणा z घटा z एक बराबर शून्य, जहां a, b तथा c समतल के दिक अनुपात हैं। तीन गैर समरेख बिंदुओं से गुजरने वाले समतल का समीकरण। यदि R समतल पर स्थित सदिश R के साथ कोई बिंदु है, तब चूंकि A, B, C तथा R एक ही समतल पर हैं, इसलिए A R, A B, A C एक समतल पर हैं। इसलिए डॉट गुणन सदिश ए आर तथा क्रॉस गुणन सदिश ए बी और सदिश ए सी बराबर शून्य, या डॉट गुणन सदिश आर घटा सदिश ए तथा क्रॉस गुणन सदिश बी घटा सदिश ए तथा सदिश सी घटा सदिश ए बराबर शून्य। कार्तीय रूप में यदि सदिश ए बराबर एक्स एक कैप आई जमा वाई एक कैप जे जमा जेड एक कैप के।
सदिश P बराबर x2 cap i जमा y2 cap j जमा z2 cap k। सदिश c बराबर x3 cap i जमा y3 cap j जमा z3 cap k। तथा सदिश r बराबर x कैप i जमा y कैप j जमा z कैप k। समतल का समीकरण है। पंक्ति अनुसार सारणिक। प्रथम पंक्ति x घटा x1 y घटा y1 z घटा z1 द्वितीय पंक्ति x2 घटा x1 y2 घटा y1 z2 घटा z1 तृतीय पंक्ति x3 घटा x1 y3 घटा y1 z3 घटा z1 बराबर शून्य। एक समतल के समीकरण का अंतःखंड रूप। माना कि O मूल बिंदु है तथा OX, OY तथा OZ निर्देशक अक्ष हैं। माना कि समतल A में OX, B में OY तथा C में OZ पर मिलता है। तब OA बराबर A, OB बराबर B तथा OC बराबर C है। इसका तात्पर्य है कि A B C स्थिति सदिश क्रमशः A कैप आई जमा शून्य, कैप जे जमा शून्य, कैप के, शून्य कैप आई जमा बी, कैप जे जमा शून्य, कैप के, शून्य कैप आई जमा शून्य, कैप जे जमा सी, कैप के। इसका तात्पर्य है समतल का समीकरण है x बटा a जमा y बटा b जमा z बटा c बराबर एक। दो दिए गए समतलों के प्रतिच्छेदन से होकर जाने वाला समतल। हमें ज्ञात है कि सदिश r तथा सदिश n1 दो समतलों का डॉट गुणन बराबर d1 एवं सदिश r तथा सदिश n2 का डॉट गुणन बराबर d2 एक रेखा के साथ एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हैं। इस रेखा के बिंदु दोनों समतलों के लिए उभयनिष्ठ होते हैं। इसके अतिरिक्त दोनों समतलों के समीकरण को संतुष्ट करने वाले बिंदु निम्न समीकरण को भी संतुष्ट करते हैं।
डॉट गुणन सदिश आर तथा सदिश एन एक जमा लैम्डा सदिश एन दो बराबर डी एक जमा लैम्डा डी दो, जहाँ लैम्डा आर के अंतर्गत है। कार्तीय रूप में यदि सदिश आर बराबर एक्स कैप आई जमा वाई कैप जे जमा जेड कैप के। सदिश एन एक बराबर ए एक कैप आई जमा बी एक कैप जे जमा सी एक कैप के। सदिश एन दो बराबर ए दो कैप आई जमा बी दो कैप जे जमा सी दो कैप के। तब समतल का समीकरण है ए एक एक्स जमा बी एक वाई जमा सी एक जेड घटा डी एक जमा लैम्डा गुणा ए दो एक्स जमा बी दो वाई जमा सी दो जेड घटा डी दो बराबर शून्य। दो रेखाओं की समतलीयता। यदि दो रेखाएँ सदिश आर बराबर सदिश ए एक जमा लैम्डा सदिश बी एक, सदिश आर बराबर सदिश ए दो जमा म्यू सदिश बी दो समरेखीय हैं, तब उनके उभयनिष्ठ तल प्रत्येक सदिशों के समानांतर होने चाहिए। सदिश ए दो घटा सदिश ए एक, सदिश बी एक, सदिश बी दो, अर्थात इन सदिशों को समरेखीय होना चाहिए। अतएव डॉट गुणन सदिश ए दो घटा सदिश ए एक एवं क्रॉस गुणन सदिश बी एक और सदिश बी दो बराबर शून्य। कार्तीय रूप में यदि रेखाएँ हैं x घटा एक्स एक बटा ए एक बराबर y घटा वाई एक बटा बी एक बराबर z घटा z एक बटा सी एक तथा x घटा एक्स दो बटा ए दो बराबर y घटा वाई दो बटा बी दो बराबर z घटा z दो बटा सी दो। तब रेखाओं वाले समतल का समीकरण है। पंक्ति अनुसार सारणिक प्रथम पंक्ति x घटा x एक, y घटा y एक, z घटा z एक। द्वितीय पंक्ति a एक, b एक, c एक। तृतीय पंक्ति a दो, b दो, c दो बराबर शून्य।
दो समतलों के बीच का कोण। दो समतलों के बीच के कोण को उनके अभिलंबों के बीच कोण के रूप में परिभाषित किया जाता है। माना कि दो समतलों के बीच का कोण थीटा है। तब डॉट गुणन सदिश आर तथा सदिश एन एक बराबर डी एक तथा डॉट गुणन सदिश आर तथा सदिश एन दो बराबर डी दो। तब थीटा दो सदिशों एन एक तथा एन दो के बीच का कोण है। कॉस थीटा बराबर मापांक डॉट गुणन सदिश एन एक तथा सदिश एन दो भाग मापांक सदिश एन एक मापांक सदिश एन दो। कार्तीय रूप में यदि थीटा दो समतलों के बीच का कोण है। ए एक एक्स जमा बी एक वाई जमा सी एक जेड जमा डी एक बराबर शून्य तथा ए दो एक्स जमा बी दो वाई जमा सी दो जेड जमा डी दो बराबर शून्य। इसलिए कॉस थीटा बराबर मापांक ए एक ए दो जमा बी एक बी दो जमा सी एक सी दो भाग वर्गमूल ए एक वर्ग जमा बी एक वर्ग जमा सी एक वर्ग गुणा वर्गमूल ए दो वर्ग जमा बी दो वर्ग जमा सी दो वर्ग। एक समतल से एक बिंदु की दूरी। सदिश रूप में एक स्थिति सदिश ए से लंब की समतल के लिए लंबाई। डॉट गुणन सदिश आर तथा सदिश एन बराबर डी को निम्न प्रकार से दिया जाता है। कार्तीय रूप में एक बिंदु P x एक वाई एक z एक से लंब की समतल के लिए लंबाई। ए एक्स जमा बी वाई जमा सी जेड बराबर डी नीचे दी गई है। उदाहरण, एक बिंदु चार दो घटा एक की समतल से दूरी ज्ञात कीजिए। हल दिया गया है सदिश ए बराबर चार कैप आई जमा दो कैप जे घटा कैप के। सदिश एन बराबर तीन कैप आई घटा चार कैप जे जमा कैप के तथा डी बराबर दस। समतल से बिंदु चार दो घटा एक की दूरी।
बराबर मापांक बारह घटा आठ घटा एक घटा दस बटा मापांक वर्गमूल नौ जमा सोलह जमा एक बराबर सात बटा वर्गमूल छब्बीस। एक रेखा और एक समतल के बीच का कोण। एक रेखा और एक समतल के बीच का कोण समतल के अभिलंब तथा रेखा के बीच का कोण पूरक होता है। सदिश रूप में यदि रेखा का समीकरण सदिश r बराबर सदिश a जमा लैम्डा सदिश b है एवं समतल का समीकरण सदिश r तथा सदिश n का डॉट गुणन बराबर d है, तब समतल के अभिलंब तथा रेखा के बीच का कोण थीटा है। अतः समतल तथा रेखा के बीच का कोण फाई निम्नानुसार दिया जाता है। नब्बे घटा थीटा अर्थात साइन नब्बे घटा थीटा बराबर कॉस थीटा तथा साइन फाई या फाई निम्न है। क्या आप जानते हैं? लियोनार्ड यूलर एक स्विस गणितज्ञ तथा एक भौतिक शास्त्री थे तथा उन्होंने त्रिविमीय आकृतियों एवं उनके विश्लेषण में बहुत अच्छा योगदान दिया। उन्होंने विश्लेषणात्मक ज्यामिति, त्रिकोणमिति, ज्यामिति कलन और संख्या सिद्धांत सहित भौतिकी और गणित की विस्तृत श्रृंखला के लिए बहुत बड़ा योगदान दिया। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। एक रेखा की दिक् कोज्या को अक्षों से धनात्मक दिशा के साथ रेखा द्वारा बनाए गए कोण की कोज्याओं के रूप में परिभाषित किया गया है। तीन संख्याएँ जो एक रेखा की दिक् कोज्याओं के समानुपाती होती हैं, रेखा का दिक् अनुपात कहलाती हैं। यदि एल एम एन एक सरल रेखाओं की दिक् कोज्याएँ हों, तब एल वर्ग जमा एम वर्ग जमा एन वर्ग बराबर एक है। समीकरण सदिश आर घटा सदिश आर शून्य बराबर टी। सदिश वी दिए गए सदिश वी तथा दिए गए बिंदु से होकर गुजरने वाली रेखा एल का एक सदिश समीकरण कहलाता है। कार्तीय रूप में x घटा x एक बटा ए बराबर y घटा y एक बटा बी बराबर z घटा z एक बटा c।
यदि रेखा L पर सदिश ए, बी तथा आर क्रमशः ए एक्स एक वाई एक जेड एक बी एक्स दो वाई दो जेड दो तथा पी एक्स वाई जेड के स्थिति सदिश हों, तब रेखा L का सदिश समीकरण है सदिश आर बराबर सदिश ए जमा लैम्डा गुणा सदिश बी घटा सदिश ए लैम्डा वास्तविक संख्या के अंतर्गत आता है। रेखा का कार्तीय समीकरण है x घटा x एक बटा x दो घटा x एक बराबर y घटा y एक बटा y दो घटा y एक बराबर z घटा z एक बटा z दो घटा z एक। यदि a एक बी एक सी एक तथा a दो बी दो सी दो रेखा के दिक अनुपात हैं, तब दो रेखाओं के बीच का न्यून कोण थीटा निम्न द्वारा दिया जाता है। यदि दो तिर्यक रेखाएँ हैं, सदिश आर बराबर सदिश ए एक जमा लैम्डा सदिश बी एक, सदिश आर बराबर सदिश ए दो जमा म्यू सदिश बी दो, तब रेखाओं के बीच की लघुत्तम दूरी d निम्न है। कार्तीय रूप में रेखाओं के बीच की लघुत्तम दूरी निम्न द्वारा दी जाती है। दो समानांतर रेखाओं सदिश आर बराबर सदिश ए एक जमा लैम्डा सदिश बी सदिश आर बराबर सदिश ए दो जमा म्यू सदिश बी के बीच की दूरी निम्न है। दूरी d पर समतल के समीकरण का सदिश रूप है। सदिश आर गुणा कैप एन बराबर डी, जहाँ कैप एन समतल के अभिलंब का मात्रक सदिश है। कार्तिक रूप में समतल का समीकरण है एल एक्स जमा एम वाई जमा एन जेड बराबर डी, जहाँ L M N cap N की दिक कोज्याएँ हैं। एक दिए गए सदिश तथा एक दिए गए बिंदु से होकर गुजरने वाले समतल का समीकरण है सदिश आर घटा सदिश ए गुणा सदिश एन बराबर शून्य कार्तीय रूप में। ए एक्स घटा एक्स एक जमा बी वाई घटा वाई एक जमा सी जेड घटा जेड एक बराबर शून्य, जहाँ ए बी तथा सी समतल के दिक अनुपात हैं।
एक समतल के समीकरण का प्रतिच्छेदक रूप है x बटा a जमा y बटा b जमा z बटा c बराबर एक। यदि रेखाएँ x घटा x एक बटा a एक बराबर y घटा y एक बटा b एक बराबर z घटा z एक बटा c एक और x घटा x दो बटा a दो बराबर y घटा y दो बटा b दो बराबर z घटा z दो बटा c दो हैं। तब रेखाओं वाले समतल का समीकरण निम्न होगा। यदि दो समतलों के बीच का कोण थीटा है, तब डॉट गुणन सदिश r और सदिश n एक बराबर d एक तथा डॉट गुणन सदिश r और सदिश n दो बराबर d दो, तब थीटा को इस प्रकार लिखा जा सकता है। एक स्थिति सदिश a से लंब की समतल के लिए दूरी सदिश r और सदिश n बराबर d का डॉट गुणन नीचे दिया गया है। रेखा सदिश r बराबर सदिश a जमा लैम्डा सदिश b तथा समतल सदिश r और सदिश n बराबर d का डॉट गुणन है तो बीच का कोण फाई नीचे दिया गया है।